Namaskar mitron, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल WildNoma में। मैं हूँ आपका दोस्त Surekha Aman Sarda या अमन सारडा बोल सकते हैं। यहाँ पर आप जैसे जानते हैं हर फ्राइडे को आपको मिलते हैं wildlife photography के educationalvideo. तो आज के इस वीडियो में भी हम कुछ चीज़ों पे बात करेंगे, कुछ चीज़ें सिखाएंगे। अगर आप प्रीवियस वीडियो नहीं देख पाए हैं या मिस कर गए हैं तो आई बटन पे जाइए और प्लेलिस्ट चेक कीजिए। यहाँ पे बात कर लें आज के इस वीडियो की, तो यहाँ पर कुछ टॉपिक हम प्रीवियस वीडियोज़ में मिस कर गए और उन्हीं को आज यहाँ हम कवर अप करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात आती है कंपोजिशन की। तो कंपोजिशन को एक सिंपली वे में आप समझिए कि आप किस तरह से एक विजुअल एलिमेंट को, यानी दिखने वाले एलिमेंट को किस तरह से अरेंज करते हैं अपनी फ्रेम के अंदर और किस तरह से यहाँ एक पावरफुल इमेज लेके आते हैं। तो बिल्कुल सिंपल है, इसे आप ट्राई कीजिए और कुछ इस प्रकार से आप एक बढ़िया फ़ोटो यहाँ ला सकते हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं अगली चीज़ की जो कि आती है नेगेटिव स्पेस। जब हम बात करते हैं नेगेटिव स्पेस की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लाफिंग डव है और इसके आसपास कितनी खाली एरिया है और तब भी ये फोटो कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंपोजिशन है और ये नेगेटिव स्पेस का कमाल भी है। तो यहाँ पे कंपोजिशन, नेगेटिव स्पेस इस फ्रेम के अंदर कितनी अच्छी बैठ रही है। तो कुछ इस प्रकार से आप नेगेटिव स्पेस के साथ खेल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो सेंटर में हो, ज़रूरी नहीं है कि वो साइड में हो, मतलब आपको देखना होगा कि कहाँ पर ये जो नेगेटिव स्पेस है वो आपकी फ्रेम को, कंपोजिशन को बेहतर बना रही है और कहाँ आपको एक पावरफुल इमेज मिल रही है। तो नेगेटिव स्पेस में आप ट्राई कीजिए, ग्राउंड पे उतरिए और यहाँ ट्राई कीजिए। यहाँ पे बात कर लेते हैं चेंज ऑफ पर्सपेक्टिव की। तो यहाँ पर आप कैसे चेंज कर सकते हैं पर्सपेक्टिव। तो जब हम बात करते हैं पूरे पर्सपेक्टिव को चेंज करने की, तो यहाँ आपको ट्राई करना चाहिए कि कुछ ऐसी यूनिक फ़ोटोज़ आएँ जो मोस्टली आपने कहीं नहीं देखी हो या किसी ने नहीं देखी हो और वो आप लेके आए। तो यहाँ अपना पर्सपेक्टिव चेंज कीजिए, ट्राई कीजिए कुछ कुछ नया करने का। तो एक ये चीज़ हो जाती है। और यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हैं लेंस का यूज़ लेकर फिर उसके थ्रू यहाँ फ़ोटो लेने की। तो इस तरह से कुछ आप पर्सपेक्टिव चेंज कर सकते हैं या बोल सकते हैं कि चेंज पॉइंट ऑफ व्यू आप कर सकते हैं। यहाँ पे अगली चीज़ आती है फोकस। फोकस एक ऐसा मेन चीज़ है photography के अंदर। अगर फोकस नहीं होगा तो यहाँ पर जो आपकी कंपोजिशन है, जो फ्रेमिंग है, वो उठ के नहीं आएगी। तो फोकस पे रेगुलर वर्क कीजिए, ट्राई कीजिए फास्ट मूविंग सब्जेक्ट पर, और वहाँ पर आपकी जो फोकस का कमांड है वो बेहतर ज़्यादा होगा। तो ट्राई कीजिए, कोई छोटी बर्ड को ले लीजिए और उसके ऊपर फोकस कीजिए और अपने फोकस के ऊपर यहाँ कमांड बना लीजिए। अगली चीज़ की बात करते हैं nature एब्स्ट्रैक्ट photography. अब nature एब्स्ट्रैक्ट photography की बात करते हैं तो यहाँ पर ये सारा photographer के पॉइंट ऑफ व्यू पे है कि वो किस तरह से nature के अंदर एब्स्ट्रैक्ट्स देखता है। जैसे मान लीजिए कोई पत्ता है, उसके, उस पर वेंस हैं और उसको आप कैप्चर करते हैं तो वो एक एब्स्ट्रैक्ट हो गया। वाटर्स की एक लहर बनी है, उसको अगर आप कैप्चर करते हैं तो वह एब्स्ट्रैक्ट हो गया nature के अंदर। ऐसे ही बहुत सारे एलिमेंट्स और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप यहाँ कैप्चर करके nature एब्स्ट्रैक्ट photography में ला सकते हैं, परंतु आपको निकलना पड़ेगा और देखना होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं अगली चीज़ की जो कि है एडिटिंग से रिलेटेड और जो हम प्रीवियस वीडियो में भूल गए थे वो है black and white editing. और black एंड white एक ऐसी फ़ोटो है जो रियली में आज भी दिल जीत लेती है, दिल को खुश कर लेती है। परंतु black एंड white के एडिटिंग में थोड़ा सा यहाँ आपको मेहनत करनी पड़ती है और चीज़ें देखनी पड़ती है। साथ ही साथ आपको ये देखना पड़ता है कि कौन सी फ़ोटो यहाँ black एंड white में ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो चलिए अब कंप्यूटर पे चलते हैं और आपको यहाँ एक फ़ोटो दिखाते हैं black एंड white में जो हमने कन्वर्ट की है और दिखाते हैं कि कितने ईजिली आप यहाँ D X O photo lab जो कि सेवन वर्जन है उसके अंदर कर सकते हैं।
तो अब बात कर लेते हैं black एंड white की। और black एंड white यहाँ पर आप अपने कैमरे से भी खींच सकते हैं, परंतु हम प्रीफर करते हैं कि मोस्टली कलर में फ़ोटो लें एंड then यहाँ हमारे जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर आकर वर्क करें। आ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमने एक फ़ोटो सेलेक्ट कर रखी है जिसको हम यहाँ दिखाएंगे। तो ओवरऑल एडिटिंग ऑलरेडी हो चुकी है, परंतु अगर हम दिखाएं कि ये ओरिजिनल कैसी लग रही थी फ़ोटो, तो कुछ इस प्रकार की ये फ़ोटो थी। और आप देख सकते हैं कि जो रेड स्नेक है वो बिल्कुल एक्सपोज नहीं है, बैकग्राउंड बहुत ही ग्रेइश हो रहा है और बहुत ही अंडर एक्सपोज ये फ़ोटो आई थी। तो यहाँ पर हमने ट्राई किया था कि पहले कलर में, परंतु कलर में वो मज़ा नहीं आ रहा था। फिर हमने ट्राई किया black एंड white में और black एंड white में ये फ़ोटो ज़्यादा उठ के आई है। यहाँ पर एक चीज़ आपको स्टार्टिंग में बताना चाहेंगे कि जब आप black एंड white में एडिटिंग कर रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो आपका एलिमेंट है या आपका जो सब्जेक्ट है वो बैकग्राउंड के साथ मर्ज ना हो। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं अगर ये ग्रे है और अगर ये भी ग्रे रहेगा तो यहाँ पर वो अपीलिंग नहीं लगेगा, इतनी अच्छी फ़ोटो नहीं लगेगी। परंतु जब पीछे का अगर ब्राइट है और आपका जो सब्जेक्ट या एलिमेंट है वो अच्छे से एक्सपोज है और वो बैकग्राउंड के साथ मर्ज नहीं हो रहा है तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया फ़ोटो यहाँ आ सकती है और कितनी अच्छी वो लोगों को देखने में लगेगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं किस तरह से हमने एडिट किया है। तो आप देख सकते हैं हमने इसका एक्सपोजर बढ़ाया है क्योंकि बहुत ज़्यादा अंडर एक्सपोज थी तो इसका पहले एक्सपोजर बढ़ाया। फिर हमने यहाँ पे सिलेक्टिव टोन में गए, थोड़ी हमने हाईलाइट्स बढ़ाई, थोड़ा हमने मिड टोन्स बढ़ाए और शेडोज़ को यहाँ पे हटाया ताकि जो शेडोज़ हैं खासकर रेड स्नैक पे वो हटे और यहाँ ज़्यादा अच्छी फ़ोटो देखने को मिले। तो यहाँ पे हमने black को डाउन किया ताकि जो black वाले एरियाज़ हैं वो ज़्यादा और डार्कर और बेहतर लगे और यहाँ पे एक बढ़िया कंपोजिशन दे, प्लस यहाँ जो ओवरऑल फ्रेम है वो अच्छी लगे।
यहाँ पर हमने उसके बाद D X O clear view को, जो क्लियर व्यू प्लस है उसको ऑफ रखा, कॉन्ट्रास्ट को हम मोस्टली ऑन रखते हैं। और यहाँ पर फिर हमने टोन कर्व पे वर्क किया और देखा कि कौन सा वो एरिया है जहाँ पर बैकग्राउंड ज़्यादा ब्राइट हो रहा है। प्लस यहाँ पर वो एरिया भी देखा कि कहाँ पर हमारा जो रेड स्नैक है वो भी अच्छे से एक्सपोज हो रहा है। तो आप इसके साथ प्ले कीजिए और यहाँ पर देखिए आपको कहाँ पर वो आपको संतुष्टि मिलती है और कहाँ आपको ओवरऑल जो कंपोजिशन है वो अच्छा लगता है। यहाँ पे जाते हैं, या हमने वाइट बैलेंस और इस पर काम किया था, जैसा हमने बताया कि हम कलर पे ट्राई कर रहे थे तो वो ऑन के ऑन ही है। परंतु यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है colour and B and W, यानी black and white rendering. तो यहाँ पर आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे इस वाले बटन पे, तो यहाँ black एंड white का ऑप्शन आ जाएगा। परंतु जब आप फर्स्ट टाइम क्लिक करते हैं तो आपको ऑप्शन मिलता है जेनरिक, और उसके अंदर कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा जिसमें कोई मज़ा नहीं आ रहा है और बहुत ही घटिया यहाँ फोटो लग रही है। तो आप जाइए black एंड white फिल्म में और यहाँ पर आप अलग-अलग ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ये तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं और आप देख सकते हैं आपको कौन सा कहाँ पर अच्छा लग रहा है। बस यही है चीज़ें। और यहाँ पर आप डी नॉइज़ का यूज़ कर कर यहाँ, यहाँ पे जितनी भी नॉइज़ है उसे हटा सकते हैं और यहाँ पर आपकी फ़ोटो रेडी है। तो आप देख सकते हैं कितना इजी है एडिटिंग करना और कितना इजी है यहाँ पर D X O photo lab पर वर्क करना। तो यहाँ पर आपको बताया किस प्रकार से आप black एंड white पे काम कर सकते हैं।
तो ये हो गया आपका एडिटिंग के बारे में। और यहाँ पर मोस्टली वो चीज़ें मैंने कवर अप की जो मैं भूल गया था और जो रह गई थी। तो बहुत इजी है और चीज़ें जो जो चीज़ें हम बता रहे हैं जस्ट आप सुनिए मत, आप ग्राउंड पे करिए या आप सफारी जा रहे हैं तो वहाँ ट्राई कीजिए। और अगर फ़ोटो बिगड़ती है तो टेंशन मत लीजिए, ट्राई करते रहिए और यहाँ पे जितना ट्राई करेंगे उतना सीखेंगे। हमसे भी गलतियाँ होती है, हम बहुत सी बार शटर लो रख देते हैं या हम हाईएस्ट शटर पे चले आते हैं बहुत ज़्यादा, जिसके कारण ज़्यादा आईएसओ बढ़ जाता है या कभी कभार एपर्चर ज़्यादा खुल जाता है। तो ये सारी गलतियाँ होती रहती हैं, परंतु learning मेक्स you better. तो यहाँ लर्न करते रहिए, सीखते रहिए गलतियों से और अपने आप को इम्प्रूव करते रहिए। तो आशा करता हूँ ये अगर आपके माइंड में डाउट्स हैं तो वो क्लियर कर पाया होगा और आशा करता हूँ आज आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो कमेंट करके बताइएगा, या अभी भी कोई डाउट है या कुछ चीज़ आपको लगता है कि हमें बतानी चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं या डीएम कर सकते हैं या मेल लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और अगले वीडियो में कुछ और चीज़ों पे बात करेंगे और कुछ चीज़ें यहाँ सिखाएंगे। तो मैं था आपका दोस्त Surekha Aman Sarda, या अमन सारडा बोल सकते हैं। Bharat माता की जय, जय गौरी शंकर।